नमस्कार, आप देख रहे हैं khas Khabren BIHAR। दोस्तों, मैं आप लोगों को लेकर आया हूं इस वक्त Y C C, Y S C C 2021 to 2022 session का मैच दिखाने के संदर्भ में। यह आयोजन जो है प्रत्येक वर्ष युवा मंच उफ़्रेल मंडल टोला मधुरानी स्टेडियम में किया जाता है। जैसा कि आप लोगों को पता ही है, गांव के लोग भी काफ़ी शौकीन होते हैं क्रिकेट के प्रति। आज का जो मैच था वह मज़रख बनाम तकिया के बीच सेमीफाइनल का मुकाबला, जो कि काफ़ी कांटे की टक्कर हुई थी यहाँ पर। तो मैं बताना चाहूँगा अपने माध्यम से कि टॉस जीतकर तकिया ने पहले क्षेत्र रक्षण का निर्णय लिया, जो काफ़ी महंगा साबित हुआ और बल्लेबाजी करने के लिए सबसे पहले आमंत्रित किया यहाँ मज़रख को, और मज़रख ने टॉस हार कर पारी को संभाला और संभालते हुए जो पहले के जो शुरुआती ओवर हैं उस उन ओवरों में उन्होंने काफ़ी मशक्क़त करी, लेकिन वहाँ पर जो है फर्स्ट पावर प्ले में विकेट का भी पतन हुआ, एक ही विकेट गिरे उसके। लेकिन जो छः ओवर का जो पावर प्ले होता है उन्होंने उसमें एक विकेट गंवाकर मात्र तेरह रन बनाए थे। लेकिन उसके बाद जो सेकंड जोड़ी जब मैदान पर आई ओपनर बैट्समैन के आउट होने के उपरांत, फिर उन्होंने ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते हुए तकरीबन 210 रनों, 210 रन बनाए और विपक्षी टीम को 211 रनों का लक्ष्य दिया। वहीं जवाबी मुकाबले में तकिया की टीम जो है आ, अच्छी शुरुआत करते हुए मात्र 110 रनों में आकर सिमट गई और वह हार गई। इसके बाद मज़रख काफ़ी आसानी से अपने आ, फाइनल में जो है जगह बना चुकी है और आगे जो 9 तारीख रविवार को यह मैच दिखाया जाएगा, फाइनल मैच, यह काफ़ी कांटों भरी टक्कर होगी, चूँकि दो टीमें फाइनल में पहुंच चुकी है, जिसमें एक मज़रख है और एक पचीरा है, जिसमें कि कांटों भरी टक्कर होनी है। पचीरा भी अपने आप में काफ़ी मजबूत टीम है और साथ ही आज जो फाइनल खे-, सेमीफाइनल खेल करके मज़रख फाइनल में जगह बनाई है, यह भी काफ़ी अपने आप को मजबूत टीम है। चूँकि आज उन्होंने यह साबित करा है अपने खेल के माध्यम से, उन्होंने मधुरानी स्टेडियम में कुल 210 रन बनाए, जिसमें कि उनके आठ विकेट गिरे थे और 20 ओवरों में उन्होंने 210 रन बनाए। ये काफ़ी बड़ा स्कोर रहा है इस ग्राउंड का। तो इसमें देखने वाली बात ये आती है कि अब जो फाइनल होना है पचीरा और मज़रख के बीच, इसमें दोनों ही टीमें किस तरह से अपना जौहर दिखाती है और जीत का सेहरा किसके सेहरे सिर पे जाता है, तो ये देखने वाली बात होगी। तो मैं बता दूं कि ये जो मतलब गांव का जो मैच है, यहाँ पर दर्शक काफ़ी ज़्यादा तादाद में आते हैं और काफ़ी आनंद उठाते हैं। तो मैं यह कहना चाहूँगा कि अपने क्षेत्र के जितने भी दर्शक हैं, कृपया उस दिन आएँ और मैच का आनंद लें और हमारे चैनल के माध्यम से आप लोगों को लाइव दिखाने का भी काम किया जाएगा। तो ये टूर्नामेंट काफ़ी भव्य टूर्नामेंट है, इसमें काफ़ी सारे आयोजकों ने भाग लिया है और अपने आयोजन के माध्यम से लोगों को आ, आ, हर्षित करने का काम किया है। और ये काफ़ी बढ़िया मौका है हम लोगों के लिए कुछ सीखने का, खेल प्रतिभा को जानने का। तो यहाँ आएँ और इस मैच का आंखों देखा ऑन द लाइव टेलीकास्ट आप देखने का मौका ग्रहण कर सकते हैं। तो मैं एक बार और कहना चाहूँगा आप लोगों से कि जो फाइनल का मुकाबला है, ये जो कांटों भरी टक्कर है, इसका लुत्फ़ उठाने के लिए मौका न गंवाएं और ज़रूर मधुरानी स्टेडियम में पधारें, जो कि उफ़रेल चौक से थोड़ा सा दक्षिण जाकर के मंडल टोला में है। और नौ तारीख को यह फाइनल रविवार के रोज़ रखा गया है और काफ़ी अच्छा दिन है। तो इस मौके पर आप पधार कर मैच का आंखों देखा आनंद ले सकते हैं। तो इसी के साथ मैं आपसे सुनील ठाकुर विदा लेता हूं। अगर आप मेरे चैनल को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें और यदि आप मेरे चैनल को फेसबुक पर देख रहे हैं तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे पेज को फॉलो करें। धन्यवाद।